नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज का इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आप अपने ration card में नए फैमिली का नाम जोड़ना चाहते हैं तो mera ration 2.0 app launch हो गया है। अब आप इस ऐप से ration card में नए फैमिली का नाम जोड़ सकते हैं। जब यह App Launch हुआ था तो लॉगिन करने में प्रॉब्लम आ रहा था। आप किस तरह से इस ऐप में लॉगिन कर सकते हैं और इस ऐप से आप ration card में क्या-क्या काम कर सकते हैं, ration card में KYC कर सकते हैं या नहीं, कैसे आप mera ration 2.0 app को यूज कर सकते हैं, सब कुछ डिटेल्स में बताने वाला हूं। वीडियो को लास्ट तक देखें। अगर आप वीडियो को लास्ट तक देखते हैं तो आप घर बैठे अपने मोबाइल से ही ration card में बहुत सारा काम कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगेगा तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले प्ले स्टोर से mera ration 2.0 app को डाउनलोड कर लेना है। अगर आपने पहले से ही डाउनलोड कर रखा है तो ऐप को अपडेट कर लेना है। उसके बाद ओपन करना है। ओपन करते ही आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ से आपको लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेना है और नेक्स्ट पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पर क्लिक करते ही नेक्स्ट पेज आएगा। इस पेज का इंटरफेस आपको कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको गेट स्टार्टेड देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेगा, बेनिफिशरी यूजर्स, डिपार्टमेंट यूजर्स। आपको बेनिफिशरी यूजर्स को सेलेक्ट रहने देना है। यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर डालना है, इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में डालना है और लॉगिन विथ ओटीपी पर क्लिक करना है। जैसे ही आप लॉगिन विथ ओटीपी पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर देखने को मिलेगा ओटीपी सेंट सक्सेसफुली। आपको ओके पर क्लिक करना है। आपके आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर छः अंक का ओटीपी आएगा। ओटीपी को यहाँ पर डाल देना है और वेरीफाई पर क्लिक करना है। जैसे ही आप वेरीफाई पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर देखने को मिलेगा ओटीपी वेरीफाइड सक्सेसफुल। आपको ओके पर क्लिक करना है। जैसे ही आप ओके पर क्लिक करेंगे, आपको एम पिन बनाने को बोलेगा। अगर आप एम पिन बनाना चाहते हैं तो क्रिएट पर क्लिक करना है। अगर आप एम पिन नहीं बनाना चाहते हैं तो स्किप पर क्लिक करना है। मैं एम पिन बनाना चाहता हूं, इसलिए मैं क्रिएट पर क्लिक कर लेता हूं। यहाँ पर आपको कोई भी चार अंक का एम पिन डाल देना है और नेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद फिर से वही एम पिन यहाँ पर डालना है और क्रिएट एम पिन पर क्लिक करना है। इतना करते ही आपका एम पिन बनकर तैयार हो जाएगा। आपको ओके पर क्लिक करना है। उसके बाद लोकेशन का एक्सेस देना है, जिसके लिए व्हाइल यूजिंग the app पर क्लिक करना है। इतना करने के बाद आप इस ऐप में लॉगिन हो जाएंगे। अब आप इस ऐप को कैसे यूज कर सकते हैं, कैसे ration card में नाम जोड़ सकते हैं, चलिए बताता हूं। दोस्तों, जब आप इस ऐप में लॉगिन हो जाएंगे तो सबसे ऊपर आपको अपना ration card देखने को मिल जाएगा। ration card के फ्रंट पेज पर scheme name, head of family का नाम, phone number, address, ration card number, ration dealer का नाम देखने को मिल जाएगा। जब आप ration card के फ्रंट पेज पर क्लिक करेंगे तो ration card का बैक पेज आ जाएगा, जिसमें आपको मेंबर का नाम देखने को मिल जाएगा।
यहाँ पर आपको डाउनलोड का आइकन दिखेगा, इस पर क्लिक करके आप अपने राशन कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आपको पेंडिंग मोबाइल अपडेट का सेक्शन देखने को मिलेगा। आपके राशन कार्ड में जितने भी सदस्य का मोबाइल नंबर लिंक नहीं होगा उसकी संख्या यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। अगर आप मोबाइल नंबर लिंक करना या अपडेट करना चाहते हैं तो पेंडिंग मोबाइल अपडेट पर क्लिक करना है, ओके पर क्लिक करना है। यहाँ पर सभी सदस्य का नाम देखने को मिल जाएगा। जिस भी सदस्य का मोबाइल नंबर लिंक या अपडेट करना चाहते हैं उनके नाम के सामने व्यू पर क्लिक करना है। यहाँ पर मोबाइल नंबर डालना है और सबमिट पर क्लिक करना है। आपका मोबाइल नंबर लिंक हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको एक सेक्शन देखने को मिलेगा, मैनेज फैमिली डिटेल्स। इस पर क्लिक करके आप देख सकते हैं राशन कार्ड में केवाईसी हुआ है या नहीं। अगर केवाईसी हुआ होगा तो वेरीफाइड देखने को मिलेगा, अगर केवाईसी नहीं हुआ होगा तो not verified देखने को मिलेगा। अभी के टाइम पर दोस्तों जिसका केवाईसी हो गया है उनका भी not verified देखने को मिल रहा है। जब मैं not verified पर क्लिक कर रहा हूं तो यहां पर लिखा आ रहा है your Aadhaar KYC is pending, please visit your FPS for complete Aadhaar KYC. यानी कि केवाईसी कराने के लिए हमें नियरेस्ट राशन डीलर के पास जाना होगा। यहाँ पर आपको ऐड new member का ऑप्शन देखने को मिलेगा। इस पर क्लिक करके आप नए फैमिली का नाम अपने राशन कार्ड में जोड़ सकते हैं। नाम जोड़ने के लिए आपको नौ स्टेप को कंप्लीट करना होगा। यहाँ पर आपको व्यू का आइकन दिखेगा, इस पर क्लिक करके आप मेंबर का डिटेल्स देख सकते हैं। यहाँ पर आपको पेंसिल का आइकन दिखेगा, इस पर क्लिक करके आप करेक्शन कर सकते हैं। यहाँ पर आपको डिलीट का आइकन दिखेगा, इस पर क्लिक करके आप मेंबर को डिलीट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको राशन इंटाइटलमेंट्स का सेक्शन देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक करके आप देख सकते हैं कितना केजी गेहूँ, कितना केजी चावल मिलेगा। यहाँ पर आपको सेल रिसिप्ट का सेक्शन देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक करके आप सेल रिसिप्ट स्लिप देख सकते हैं और यहाँ से आप इस रिसिप्ट को डाउनलोड भी कर सकते हैं। यहाँ पर बेनिफिट रिसिप्ट फ्रॉम गवर्नमेंट का सेक्शन देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक करके गवर्नमेंट के तरफ से जितने भी बेनिफिट्स प्राप्त हुए हैं सब्सिडी देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको सरेंडर राशन कार्ड का सेक्शन देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक करके आप अपने राशन कार्ड को सरेंडर कर सकते हैं। यहाँ पर आपको राशन कार्ड ट्रांसफ़र का सेक्शन देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक करके यहाँ पर डिटेल्स डालकर डॉक्यूमेंट को अपलोड करके अपने डिस्ट्रिक्ट से दूसरे डिस्ट्रिक्ट में राशन कार्ड को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। सो दोस्तों, इस तरह से आप mera ration 2.0 app को यूज कर सकते हैं।